Hello everyone, welcome back to Himachal success book. तो आज हम डिस्कस करेंगे 26 दिसंबर 2020 के हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स। हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि चाहे एग्जाम एचएस का हो या फिर क्लरिकल लेवल का हो, तीन से पाँच क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स के ही पूछे जा रहे हैं। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हम हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारी discussion. First question is, Himachal Pradesh Health Department has signed memorandum of understanding with which department for transport of samples of tuberculosis to testing sites? Himachal Pradesh स्वास्थ्य विभाग द्वारा किस विभाग के साथ मिलकर क्षय रोग के नमूनों को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के लिए समझौता ज्ञापन किया गया है? ऑप्शंस हैं transport department, department of post, HRTC, 108 ambulance service. इसका करेक्ट आंसर है option B, department of posts. तो हिमाचल प्रदेश हेल्थ डिपार्टमेंट द्वारा डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के साथ मिलकर एक एमओयू साइन किया गया है और इस एमओयू के अंतर्गत जो भी ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट्स होंगे उनके स्प्यूटम को टेस्टिंग साइट तक पहुंचाया जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा। Next is, on the occasion of ninety sixth birth anniversary of former prime minister Atal Bihari Vajpayee, which book is launched by CM Jairam Thakur? पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के छियानवे जन्म दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा कौन सी पुस्तक का विमोचन किया गया? ऑप्शंस हैं हिमाचल के वाजपेयी, अटल तो अटल हैं, पहाड़ी अटल, सर्वोच्च वाजपेयी। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, अटल तो अटल हैं। और इस बुक को लिखा गया है associate professor doctor Inder Singh Thakur द्वारा। इसके अलावा पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के छियानवे जन्मदिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा एक बुक रिलीज की गई है और इस बुक का नाम है Atal Bihari Vajpayee in parliament a commemorative volume. आप इमेज में देख सकते हैं यहाँ पे इस बुक को लॉन्च किया जा रहा है। अगर हम डिस्कस करें अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में तो इनका जन्म 25 दिसंबर 1924 को ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ था और ये भारत के दसवें प्रधानमंत्री थे। पहली बार ये 16 मई उन्नीस सौ छियानवे को प्रधानमंत्री बने थे, 1 जून उन्नीस सौ छियानवे तक मात्र 16 दिन के लिए। उसके बाद 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 10 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे तक के प्रधानमंत्री रहे और उसके बाद एक और कंसेक्यूटिव टर्म के लिए 10 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर 22 मई 2004 तक के भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। और उस समय ये कंटिन्यू छः वर्ष चौंसठ दिन के लिए भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में इन्हें पद्म विभूषण से नवाजा गया था और वर्ष 2015 में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया था। और इस बार 25 दिसंबर 2020 को इनकी नाइन्टी सिक्स्थ बर्थ एनिवर्सरी थी। Next is, at which place CM Jairam Thakur unveils statue of Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा कौन सी जगह पर भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? ऑप्शंस हैं the Mall Road Manali, Indira market Mandi, Atal tunnel entry gate, the Ridge Shimla. और इसका करेक्ट आंसर है option D, the Ridge Shimla. आप देख सकते हैं ये वो स्टैच्यू है जिसका अनावरण किया गया है मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा और ये पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का स्टैच्यू है।
अगर हम बात करें इस स्टैचू की तो 18 फीट इसकी हाइट है और इसे बनाने में एक दशमलव जीरो आठ करोड़ का खर्चा आया है। इसके अलावा अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिवस 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है और पहली बार वर्ष 2014 में हमने गुड गवर्नेंस डे मनाया था। Next is in which of the following places of Himachal Pradesh panchayat elections will be held first time. Himachal Pradesh में इनमें से कौन सी जगह पर पहली बार पंचायत चुनाव होंगे? ऑप्शंस हैं हिक्किम, किब्बर, राशील या टशीगंग। और इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी टशीगंग। आप देख सकते हैं इमेज में ये वो विलेज है टशीगंग जहाँ पे हिमाचल प्रदेश में पहली बार पंचायत चुनाव होंगे। पंचायत चुनाव तो काफ़ी जगह पे भी पहली बार होंगे, जो जो पंचायतें नई बनी हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट प्लेस है जहाँ पे पंचायत चुनाव होंगे। समुद्र तल से 4650 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है ये और दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है और इसका नाम है टशीगंग। इसे ध्यान रखिएगा और ये पहले भी एग्जाम में आ चुका है। और इससे पहले ही हिमाचल प्रदेश का हिक्किम दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र था जिसकी हाइट थी 4443 मीटर। और ये टशीगंग स्पीति घाटी की लांगचा पंचायत के अंतर्गत आता है और वर्ष 2017 में विधानसभा चुनाव में पहली बार मतदान केंद्र इसे बनाया गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आज के 26 दिसंबर 2020 के हिमाचल प्रदेश के। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए himachal success book और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.